आखिर कोरियन लड़ के डाड़ ही क्यों नहीं रखते हैं टायर का रंग हमेशा काला ही क्यों होता है होटल के चादर हमेशा सफेद रंग की ही क्यों आखिर क्यों फ्रीज में फ्रीजर उपर ही होता है और तो और इतना ही नहीं आज हम इस वीडियो में ये भी जानेंगे दोस्तों आपने बाइक के टायर के पास यह ओरेंज कलर की चीज़ देखी होगी लेकिन क्या कवी आपने सोचा है कि आखिर यह बाइक में क्यू लगी होती है और इसका क्या काम होता है अगर नहीं तो चलिए जानते हैं दरसल इसे रैडियम कहा जाता है और यह और इंज इसलिए बाई के स्कूटी में ये लाइट दिया जाता है क्योंकि रात में या चमकता है जिसके चलते दूसरी गाड़ी को दिख जाती है और उन्हें पता चल जाता है कि सामने से कोई गाड़ी आ रही है या नहीं वग्यानिकों के मताबिक बोलने की छमता रखने वाले पक्षियों के दिमाग में वोकल लेर्णिंग को नियंतरित करने वाला एक केंद्र होता है जिसे कोर कहते हैं लेकिन तोते के दिमाग में इस कोर के अलावा एक सेल भी पाई जाती है जो बोलना सीखने में मदद करती है विज्ञानिकों का खेहन है कि तोते की कुछ प्रजातियों में यह सेल समाने से कुछ बड़ी पाई जाती है जिसके चलते विज्जादा अच्छे तरीके से इंसानों की आवाज नकल कर पाती है दरसल दोस्तों कोरियन लर्कों में 99% लोग डाड़ी नहीं रखते हैं इसके पीछे के कई कारण हैं जिसमें से पहला कारण या है कि कोरिया में ऐसा माना जाता है कि जो वेक्ति डाड़ी रखता है वा गंदगी और आलस को दरसाता है और दोस्तो कोरियन लड़कों में टेस्टोस्टिरॉन की कुछ ऐसी मात्र होती है जिसकी वज़े से उन्हें डाड़ी कम आती है या आती ही नहीं है और इसी की वज़े से वज़ादा उम्र में भी जवान दिखते हैं और तो और दोस्तों कई बार कोरियन कम्पनियों की ऐसी मांग होती है कि उमीदवार की डाड़ी नहीं होनी चाहिए इसलिए भी वहां के लोग डाड़ी नहीं रखते हैं होटल के बैडरूम में सफेद चादर बिछाने की सबसे एहम वज़ा ये है कि सफेद रंग के संपर्त में आने से मन और दिमाग सान्ती मैसूस करता है जिससे तनाव में कमी आती है जिससे आप स्ट्रस फ्री होकर अपनी वेकेशन को इंजोई कर सकते हैं सबसे खास वज़ा होटल में सफेद रंग की चादर बिछाने की या है कि उससे लगजरी लूग आता है साल 1990 में एक रिसर्च के अनुसार पाया गया था कि सफेद रंग से लगजरी लूग आता है तब सही होटल में सफेज चादर का ट्रेंट चला आ रहा है हमें धकार क्यों आती है धकार आनाई कैसी प्रक्रिया है जिससे पेट में एकत्रित हवा बाहर आती है खाना खाते समय कई वार मुँख खोलने से हवा हमारे पेट के अंदर चली जाती है बोजन नली में च्छाती और पेट के बेज दरवाजे के समान एकरचना होती है जब पेट में काफी गैस और हवा इकत्रित हो जाती है तो ब्रेन से इन गैसों को बाहर निकाले का संदेश आता है इस संदेश के कारण पेट के मान स्पेस या सकत हो जाती है जिससे या दरवाजा पल भर के लिए खोलता है और ड़कार के रूप में हवा गले और मुझे होती हुई बाहर निकलती है जब हवा पेट से नली में आती है तो कमपन करने लगती है और इसी कारण से डकार में आवाज पैदा होती है दरसल दोस्तों जब कवर पीला हो जाता है तो लोग सोचते हैं कि मुबाइल कवर मेला हो गया है लेकिन ऐसा नहीं होता है यह टांस्पेरंट कवर सिलिकॉन के बनी होती हैं सिलिकॉन एक ऐसा पॉलीमर होता है जो कि काफी ज़ादा सस्ता होता है और लचीला भी होता है इस पॉलीमर की प्रॉपर्टी कुछ ऐसी होती है कि इन्वार्मेंट में रहने वाले लाइट और हीट की मदद से मुबाइल कव पर पीला हो जाता है अगर आप साइंस के बुक पड़े हैं तो ये बात आपको पता होगा क्योंकि साइंस के मताबिक गरम हवा ऊपर की तरफ और ठंडी हवा नीचे की तरफ जाती है और इस फॉर्मुला को दिहान में रखकर रेफ्रिजेटर को बनाया गया था यह कि रेफ् ऊपर में रहने वाली फ्रिजर से ठंडी हवा रिलीज होकर नीचे रहने वाली चीजों को ठंडा करती है और इसलिए राफ्रिजेटर का फ्रिजर उपर ही होता है नमबब 3 किरकेट में 3 स्टम्प फिक यूं होते हैं दरसल दोस्तों पहली की समय में इक रेट में दो समस्या होती थी इनके बीच से कोई बॉल इतनी तेजी से निकल जाती थी कि पता ही नहीं चलता था कि बैटमेन आउट है की नहीं दोस्तों इसी समस्या से बचने के लिए किर्केट में तीन स्टम का प्रयोग किया जाने लगा जिसे आगे चल कर नियम बना दिया गया है कि किर नमबर टू टायर का रंग काला ही क्यों होता है इसका साधारन से जवाब है कार्बन ब्लैक जिसकी वज़े से टायर का रंग काला होता है आपको बता दूब के रबर प्राकर्तिक रूप से बहुत ज्यादा मजबूत नहीं होता और घिसता भी बहुत जल्दी है अगर टाय तेर, सिंपल रबर की टायर से दस गुना से भी जादा चलता है, नमबर वान, अकबार में ये बिंदू क्यों दिया जाता है, दरसल अकबार के नीचे के बिंदू के रंगो को CMY के कहा जाता है, C मिन्स क्यान यानी नीला, M मिन्स मैगनेटा यानी गुलाबी, अकबार में जिन रंगों से लिखा जाता है उन रंगों को नीचे गोल बिंदू की तौर पर अंकित कर दिया जाता है जिन रंगों से अकबार में प्रेंट्टिंग की जाती है उन्हीं रंगों को नीचे की तरफ गोल बिंदू बना कर सो किया जाता है अगर नीचे के बिन दूसरी MY के कर्म में रहते हैं तो या समझना चाहिए कि अगबार में सब कुछ सही है लेकिन अगर या कर्म बिगड़ा है तो इसका मतलब या है कि अगबार में कहीं ना कहीं कुछ गलत प्रेंट हुआ है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी ऐसी मोर इंटरस्टिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को